Hello everyone, last lecture में हमने डिस्कस किया है इवन ऑड फंक्शन के बारे में। Algebraic Functions हम डिस्कस कर रहे हैं, उसमें इवन ऑड फंक्शन क्या होते हैं, डोमेन ऑफ डेफिनेशन क्या होता है, रेंज क्या होती है, उसके बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। आज हम बात करेंगे Rational Function के बारे में। ओके, सो, uh, वैसे ये मेरी पूरी लेक्चर सीरीज है जो आप देख सकते हैं, ये पूरा, uh, NET, CSIR NET, JRF, IIT JAM और GATE के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है। वैसे ये UG, PG, MSc, BSc सभी बच्चों के लिए है, सभी स्टूडेंट्स के लिए है। ओके, लेकिन स्पेशली मैंने इसमें फोकस किया है CSIR NET, JRF, IIT JAM और GATE के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे तो मैथमेटिक्स सभी के लिए बराबर ही होता है, कोई इतना डिफरेंस नहीं है ज़्यादा उसमें, लेकिन सिलेबस क्या है मैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ। ओके, इसी में हमारे पास आज ये Rational Function है। यहाँ पर एक Rational Function क्या होते हैं, basically rational function obtained by dividing the polynomial by another polynomial is called the rational functions. Okay, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर p x upon q x type के जो होते हैं ये Rational Functions कहलाते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर f x equal to one upon x का एक एग्जाम्पल लिया है। ठीक है, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ लास्ट लेक्चर में कि जब हमारे पास ऑड पावर्स आती हैं तो वो अपोजिट क्वाड्रेंट में सिमेट्रिसिटी मेंटेन करता है, और जब इवन पावर आती है तो वो वाई एक्स के दोनों साइड सिमेट्रिसिटी मेंटेन करता है। तो y बराबर वन अपॉन एक्स या एफ एक्स बराबर वन अपॉन एक्स हमारे पास ऑड फंक्शन है। ठीक है, ऑड डिग्री का फंक्शन है, तो इसका मतलब ये हो गया कि ये अपोजिट क्वाड्रेंट में आएगा, अपोजिट क्वाड्रेंट में सिमेट्रिसिटी मेंटेन करेगा। जब हम इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो ये कुछ इस टाइप का दिखाई देगा। यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हैं ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में जैसा है उसी तरह का इसका सेकंड, इसमें थर्ड क्वाड्रेंट में भी उसी तरह से दिखाई देगा, बिल्कुल अपोजिट क्वाड्रेंट में सिमेट्रिसिटी को मेंटेन करेगा। हालांकि ग्राफ मैंने रफली ड्रॉ किया है, आप इसे अच्छे से ड्रॉ करेंगे तो ये जीरो के पास से होता न, गुजरता हुआ नजर आएगा, जीरो को टच नहीं करेगा। ओके, इसी तरह से ये भी इधर से जीरो के पास से होता हुआ पास होगा, लेकिन जीरो को टच नहीं करेगा। इसी वजह से इसका जो डोमेन ऑफ डेफिनेशन है वो r minus zero and range भी इसकी आर माइनस जीरो हो जाएगी। आप देख रहे हैं कि इस ग्राफ को बनाने में पूरी रियल एक्सिस, एक्स एक्सिस का यूज हो रहा है जिससे हम डोमेन फाइंड करते हैं, और पूरी वाई एक्सिस का यूजर इसको हम रेंज कहते हैं। पूरी वाई रेंज कवर हो रही है, पूरा एक्स एक्सिस कवर हो रहा है, तो डोमेन और डेफिनेशन एक्सेप्ट जीरो, एक्सेप्ट जीरो नहीं आएगा इसके अंदर। आप देख रहे हैं ग्राफ को कि जीरो को टच नहीं करेगा, जीरो टच कर बिना टच किए ये एसिम्प्टोटिक बिहेव करेगा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के साथ में। तो यहाँ से हमारा जो डोमेन ऑफ डेफिनेशन बनेगा वो आर माइनस जीरो और रेंज भी इसकी आर माइनस जीरो हो जाएगी। तो इस टाइप के जो फंक्शंस होते हैं पी बाई क्यू टाइप के, जैसे आप देख रहे हैं वन अपॉन एक्स टाइप के, ये हमारे Rational Functions होते हैं। आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको कि इसका ग्राफ कैसे ड्रॉ करते हैं। ऑड फंक्शन होने की वजह से ये ऐसे दिखाई दे रहा है, अगर इवन होता तो ये वाई एक्स के दोनों साइड सिमेट्रिसिटी मेंटेन करता है। ये मैंने डिस्कस किया है लास्ट लेक्चर में, आप जाके देख सकते हैं वहां पर। चलिए अब हम बात करते हैं एक और इसका example one upon y y equal to one upon x square. जैसे मैंने बताया कि इवन फंक्शन हो गया है, तो अब ये वाई एक्स के दोनों साइड सिमेट्रिसिटी मेंटेन कर रहा है, आप देख रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, ये वाई एक्स है और इसके दोनों साइड में ये जितना इधर होगा उतना ही इस साइड में होगा, जितना इस साइड में होगा यहाँ पर फर्स्ट में उतना ही ये सेकंड में होगा। जीरो को ये टच नहीं करेगा, जीरो से ये क्योंकि रफली इसको ड्रॉ किया गया है ग्राफ को, यहाँ पर जब इसको अच्छे से ड्रॉ करेंगे तो ये जीरो से के पास से निकल जाएगा, लेकिन जीरो को टच नहीं करेगा, ठीक है। इस और ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे एसिम्प्टोटिक बिहेव करेगा, मतलब अनंत पे टच करता हुआ नजर आएगा, इन्फिनिटी पर टच करता हुआ नजर आता है, उसको बोलते हैं एसिम्प्टोटिक। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो इसका डोमेन ऑफ डेफिनेशन है, मतलब इस ग्राफ को बनाने में जो एक्स एक्सिस यूज, पूरा एक्स एक्सिस यूज हो रहा है सिर्फ एक पॉइंट जीरो को छोड़ करके। तो इसका डोमेन ऑफ डेफिनेशन हो गया हमारे पास आर माइनस जीरो, और रेंज अगर देखें तो जीरो से लेके जीरो से लेके पॉजिटिव साइड में जा रहा है वाई एक्सिस की इन्फिनिटी तक, तो zero to infinity excluding zero and infinity तो कभी को कभी भी हम इंक्लूड नहीं करते हैं, तो इसलिए दोनों साइड ही ओपन इंटरवल रखा गया है। आप देख रहे हैं यहाँ पर जीरो भी ओपन पे है और ये इन्फिनिटी हमेशा ओपन पे होता है। जीरो को ओपन इसलिए रखा गया क्योंकि हमने बता दिया कि जीरो पे ये ग्राफ टच नहीं करेगा, जीरो से पास, जीरो के पास से निकल जाएगा लेकिन जीरो को टच नहीं करेगा। ओके, तो वाई एक्सिस के दोनों साइड सिमेट्रिसिटी मेंटेन कर रहा है क्योंकि इवन फंक्शन है। ओके, सो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि इवन फंक्शन का ग्राफ हम कैसे ड्रॉ करते हैं और ऑड फंक्शन का ग्राफ हम कैसे ड्रॉ करते हैं। अब बात करते हैं Irrational function के बारे में। Irrational function कौन से होते हैं? जो अंडर रूट पी टाइप के होते हैं, मतलब algebraic function containing the term having non integral rational power. Non integral जैसे one by two, one by three, मतलब फ्रैक्शनल पावर आनी चाहिए। Non integral rational power of x और कॉल्ड द Irrational function. जैसे हमने बताया एक्स के पावर one by two, one by three, इस टाइप के जो फंक्शन होंगे, मतलब जैसे हम कहते हैं इरेशनल नंबर कौन से होते हैं, अंडर रूट पी टाइप के नंबर जो होते हैं वो इरेशनल नंबर होते हैं, मतलब पी की पावर वन बाई टू जहाँ पी कोई प्राइम नंबर है। लेकिन यहाँ पर जब हम Irrational function की बात कर रहे हैं तो उसमें भी पावर तो यहाँ पर फ्रैक्शन में आनी चाहिए। अगर इंटीग्रल पावर हो जाएगी तो ये फिर Irrational function नहीं रहेगा, सिंपल फंक्शन बन जाएगा, Algebraic Functions. हम अभी सारे ये Algebraic Function में ही हम डिस्कस कर रहे हैं, ये हमारा Rational Function, Irrational Function सारे Algebraic Function है, Algebraic Function के पार्ट हैं, टाइप्स ऑफ Algebraic Function को डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर हम। तो लेकिन यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि जब Irrational function वो होते हैं जिनमें हमारे पास नॉन इंटीग्रल पावर आती है, one by two, one by three, one by N type के जो होते हैं, ठीक है। अब इसका ग्राफ कैसे ड्रॉ होता है? बेसिकली इसका ग्राफ जब ड्रॉ करते हैं तो हम क्या करते हैं कि y बराबर x एक लाइन हमने सबसे पहले ये ड्रॉ कर ली, y इक्वल टू एक्स, ठीक है। अब हमारे पास जो ग्राफ होता है y equal to x square का, वो कैसे बनता है भाई? Y इक्वल टू एक्स का ग्राफ हमारा कुछ ऐसे बनता है ना, अगर मैं एक साइड पे बनाऊं, सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव साइड पे बनाऊं तो वो ऐसे बनेगा कुछ, ठीक है। रफली बना रहा हूं यहाँ पर, इधर भी ऐसे जाएगा। तो y बराबर ये तो एक्स स्क्वायर का ग्राफ हो गया, ये हो गया y बराबर एक्स स्क्वायर का ग्राफ। लेकिन हमें एक्स स्क्वायर का नहीं चाहिए, हमें तो y बराबर x की पावर वन बाई टू का चाहिए। तो वो क्या होगा, ये वाला जितना पार्ट आप देख पा रहे हैं ना, ये वाला पार्ट, ये जो लाइन के इधर दिखाई दे रहा है, ये वाला, ये वाला सारा पार्ट और ये वाला पार्ट, इस पार्ट के लिए, इन दोनों टाइप के दोनों पार्ट्स के लिए ये जो y बराबर x की जो लाइन है, डॉटेड लाइन, ये मिरर की तरह वर्क करेगी, जैसे शीशा लगा दिया हो बीच में, तो ये जो रिफ्लेक्ट होकर इधर चला जाएगा, मतलब ये वाला पार्ट कुछ ऐसे चला जाएगा, ठीक है।
और ये वाला पार्ट जो है वो ये इस तरह से, मैं इसे थोड़ा ठीक करके बनाता हूँ, मतलब इसमें ये ऐसा दिखाई देगा जैसे हमारे पास मिरर, ये मिरर इमेज की तरह वर्क करता है बेसिकली। तो y बराबर जो x की पावर वन बाई टू है उसका ग्राफ ये बन जाएगा, ये बन जाएगा y बराबर x to the power one by two. तो जब भी हमें x की power one by two one by n का ग्राफ ड्रॉ करना हो तो पहले y बराबर x की पावर n का ग्राफ ड्रॉ कर लें और y बराबर x को एज ए मिरर कंसीडर करके हम देख लें रिफ्लेक्शन किधर जाएगा, इसका रिफ्लेक्शन उठ के इधर चला जाएगा और इसका रिफ्लेक्शन उठ के इधर इधर आ जाएगा, तो ये y बराबर वन अपॉन एक्स की पावर टू का वन बाई टू का ग्राफ बन जाएगा। ठीक है, अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो इसकी रेंज है, क्योंकि ये निगेटिव नंबर के लिए डिफाइन नहीं होगा ना, क्योंकि अंडर रूट में आ रहा है, अंडर रूट में तो निगेटिव नंबर डिफाइन नहीं होंगे, तो निगेटिव डिफाइन नहीं होगा तो इसका मतलब डोमेन ऑफ डेफिनेशन जो हो जाएगा इसका वो आर पॉजिटिव यूनियन जीरो, जीरो भी इंक्लूड है और पूरा पूरा आर पॉजिटिव, ये एक्स एक्सिस से बन रहा है। ठीक है, ये वाई एक्सिस है। रेंज देखें तो रेंज में भी हमारा पूरा पूरा वाई कवर हो रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पर वाई पूरी एक्सिस कवर हो रही है। अगर हम इसको आगे बढ़ते जाएं तो वाई पूरा कवर हो जाएगा हमारे पास, तो रेंज भी हमारी हो जाएगी R positive union zero. I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा कि Rational Function ग्राफ कैसे ड्रॉ करते हैं। इसके लिए हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं। अभी तो हमने ये बेसिकली x की पावर वन बाई टू का देखा, वन बाई थ्री का देख लेते हैं। ये देखिए y y y equal to one x की power one upon three, one upon three. ठीक है, इसका ग्राफ कैसे ड्रॉ करेंगे, पहले हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, y बराबर x की पावर थ्री का ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं और y बराबर x एक लाइन ड्रॉ करते हैं, y बराबर x मतलब मिरर, और फिर उसका रिफ्लेक्शन देख लेते हैं, तो वो हमारा ग्राफ सिमेट बिल्कुल उसी तरह हमारा ग्राफ बन जाएगा। सबसे पहले मैंने क्या किया यहाँ पर, मैं एक y बराबर x की पावर थ्री का ग्राफ ड्रॉ कर लेता हूँ। ये हो गया इधर, क्योंकि ऑड फंक्शन है तो अपोजिट क्वाड्रेंट में सिमेट्रिसिटी मेंटेन करता है, ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ लास्ट लेक्चर में। ठीक है, ये ग्राफ है हमारा y बराबर x to the power three, ये इसका ग्राफ नहीं है, ये y बराबर x की पावर थ्री का ग्राफ है। हमें ड्रॉ करना है y बराबर x की पावर वन बाई थ्री का ग्राफ। तो सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करते हैं y इक्वल टू एक्स, ये एक लाइन ड्रॉ कर ली। ठीक है, मैं यहाँ कुछ रफली ही ड्रॉ कर रहा हूँ, आप इसको अच्छे से ड्रॉ करें जब करें। अब क्या करना है, ये ये y बराबर x मिरर है, ये वाला पार्ट जो है नीचे वाला, ये मिरर के इधर चला जाएगा उठ के, ये ऐसे चला जाएगा, ये वाला ये वाला पार्ट यहाँ पर आ गया और ये वाला पार्ट यहाँ चला गया। ठीक है, उसी तरह से ये वाला पार्ट इधर आ जाएगा और ये वाला पार्ट इधर चला जाएगा, ये ऐसे। ठीक है, तो जो व्हाइट लाइन आप देख रहे हैं ना, ये है y बराबर x to the power one by three. Okay, ये y बराबर x to x to the power one by three का ग्राफ है, व्हाइट लाइन। ठीक है, और येलो लाइन जो है वो y बराबर x की पावर थ्री का ग्राफ है। तो सिंपली क्या किया हमने, एक y बराबर x एक लाइन ड्रॉ करी और उसके उससे हमने इसकी मिरर इमेज ले ली, रिफ्लेक्शन जैसे लेते हैं मिरर में जैसे हमारी इमेज बनती है उस तरह से इमेज।
तो हमारे, हमको मिल गया y बराबर x की पावर वन बाई थ्री का ग्राफ। अब आप ये देख रहे हैं कि ये ग्राफ बनने में, वाइट वाइट लाइन बनने में पूरा एक्स एक्सिस कवर हो रहा है, तो डोमेन ऑफ डेफिनेशन इसका आर हो गया पूरा, सेट ऑफ रियल नंबर, और पूरी वाई एक्सिस को कवर करेगा। इसे आप आगे बढ़ा लें उसी तरह से, तो ये पूरी वाई एक्सिस को कवर कर लेगा, तो इसकी रेंज भी हमारे पास हो गई आर। ठीक है, अब एक नोट है, इसको ध्यान रखें कि y, y बराबर x की पावर n और एफ एक्स बराबर x to the power n and g x बराबर x to, x to the power one by n। जैसे मैंने कहा कि ये y एफ एक्स बराबर x, x to the power one by three और एफ एक्स बराबर x की पावर थ्री, ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स होते हैं बेसिकली। ठीक है, तो x की पावर n एंड x की power one by n, then f x and g x are inverse of each other. मतलब x की पावर n एंड x की power one by n are inverse of each other. Okay, x की पावर n जो है वो इनवर्स है x की पावर वन अपॉन एन का, और x की पावर वन अपॉन एन इनवर्स है x की पावर n का, एक दूसरे के इनवर्स होते हैं ये। ओके, एक रिजल्ट और है, ग्राफ जी एक्स बराबर x to the power one upon n is the mirror image. जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, ये मिरर इमेज है of the graph x to the power n about the line y equal to x. Okay, तो line y equal to x के दोनों साइड ये मिरर इमेज को जनरेट करता है, मिरर इमेज बनाता है। ओके, x की पावर n और x की पावर वन बाई एन दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज बनती है। सो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन जरूर बताएं, and if you like the content please like and subscribe the channel, and आपके अपने फ्रेंड्स के बीच में इसको शेयर भी करते रहें। ये, अ, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके I I T J E, sorry I I T JAM और, अ, CSIR NET और GATE MATHEMATICS में। Okay, okay, thank you so much.